हेलो एवरीवन, JAI BHOLENATH। I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम जो रीडिंग करने वाले हैं वो देखेंगे आपका अगला सात दिन कैसा रहने वाला है। तो ये जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, इसमें पिक अ कार्ड नहीं है, बट timeless रीडिंग है। जब भी, भी देखो उसके बाद का सात दिन आप ले सकते हो, ठीक है। और चलिए देखते हैं। ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें सबसे पहले और वीडियो को लाइक करें, ठीक है। और चलिए, मैंने इस डेक को क्लेंस करके रखा था अच्छे से, ठीक है।
चलो
तो ये कार्ड मैं लूँगी क्योंकि अच्छे से क्लेंस करके मैंने रखा था। तो जो एनर्जी यहाँ पर आपके लिए मैसेज आ रही है वो डायरेक्ट एनर्जी आ रही है।
करके रखा था तो
तो चलिए, यहाँ पर सबसे पहला कार्ड है ten of cups and ten of wands. Ten ten number दिख रहा है, हो सकता है आपके लिए टेन टेन इम्पॉर्टेंट हो। आपकी साइन हो सकती है Cancer, Scorpio, Pisces, Aries, Leo, Sagittarius या फिर जेमिनी, एक्वेरियस, लिब्रा। ओके, हो सकता है कि हाल फिलहाल आप कुछ एंडिंग का सामना कर रहे हो, चीज़ें कुछ ख़त्म हो गई है आपकी लाइफ में, अ, क्योंकि टेन टेन का कार्ड है। आपको इवन, अ, सिक्स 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 भी दिख रहा होगा मुझे लगता है कि, ठीक है। जेमिनी, एक्वेरियस, लिब्रा भी है यहाँ पर। जेमिनी बहुत स्ट्रांगली है, टॉरस काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांगली है। चलो again Aries, Leo, Sagittarius, all sign वालों के लिए है, ठीक है।
टेन
सेवन ऑफ स्वॉर्ड है bottom of the deck, all sign वालों के लिए है, timeless रीडिंग है।
नहीं पता
जब भी देख रहे हो सात दिन के बाद आपका लागू होगा, बस याद रखिए ऑल साइन वालों के लिए।
क्लैरिफाई the card
सिचुएशन के साथ मैच कर रहा है तो देखिए। अब मैं क्लैरिफाई करूंगी, अ, हर कार्ड को। Awareness,
schizophrenia
schizophrenia, the creator. Guys please channel को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है, thank you. And video को लाइक भी एक ज़रूर करें।
है
एग्जॉशन, ट्रस्ट, एंजल, और प्लीज़ हमें बताइए और क्या कार्ड्स हैं।
Moment Moment totality
Moment to moment. Next we have totality,
sorrow
sorrow.
हो सकती है। कुछ बातों को लेकर even burden आपको महसूस हो सकती है।
Next we have the burden
And
and thunderbolt.
Sudden change.
ठीक है, अब मैं, अ, आपके गाइडेंस कार्ड थोड़ा दो तीन लूँगी, ठीक है। क्या आपको गाइडेंस यहाँ पर मिल रही है?
तो उस हिसाब से थोड़ा सा कार्ड लेते हैं। पहला कार्ड यहाँ पर हमारे पास है पेशेंस एंड प्लीज़, ठीक है। Next we have let go, ठीक है भाई लेट गो करो। और एक कार्ड यहाँ पर मैं लूँगी और कार्ड सेट करके आपको मिलूँगी। यहाँ पर है ट्रैवल, ठीक है। ओके गाइस, आई होप अभी आपको जो कार्ड्स है वो सही से दिख रहे हैं। तो अगले सात दिन में सबसे पहले मैं स्टार्ट करूँगी आपके पर्सनल लाइफ से, क्योंकि बहुत सारे लोग पर्सनल लाइफ में काफ़ी परेशान होते हैं। तो मुझे लगता है कि अगले कुछ दिनों में वो you know हम सात दिन का देख रहे हैं, तो अगले सात दिन में हो सकता है आपके लिए आपकी जो फैमिली की वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाने वाली है। ऑफ कोर्स सब अपने फैमिली को बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं, लेकिन कभी कभी कुछ होता है ना, कुछ कुछ लोगों का फैमिली के साथ थोड़ा सा इश्यू रहता है। तो कहीं ना कहीं अगर आपकी फैमिली आपको कुछ अच्छा बताने की कोशिश कर रही थी, कुछ समझाने की कोशिश कर रही थी, आप नहीं समझ रहे थे, आपने इन पास्ट कुछ गलत डिसीजंस ले लिए थे, तो कहीं ना कहीं आप अवेयर हो जाएंगे कि मेरी फैमिली ही सही थी। फैमिली के थ्रू आपको कुछ बातें पता चल सकती है, ठीक है। और मैं अगर आपकी दूसरी साइड देखूँ पर्सनल लाइफ में, यहाँ पर अगर बहुत सारे लोग ऐसे हो जो आप लव मैरिज करना चाहते हो और कहीं ना कहीं फैमिली सपोर्ट नहीं कर रही है, तो मुझे लगता है कि अगले सात दिन में फैमिली काफ़ी सपोर्ट करने वाली है। इवन आप जो सुंदर सा ख्वाब देख रहे हो आपके पार्टनर से लव मैरिज को लेकर, ये चीज़ भी कहीं ना कहीं you know इसके तरफ एक रास्ता बन सकता है और कहीं ना कहीं आपका वो सपना पूरा हो सकता है। अगले सात दिन के अंदर डेफिनेटली आपको आपकी पर्सनल लाइफ से लव लाइफ में कोई गुड न्यूज़ मिलने वाली है। इवन अगर आप वेट भी कर रहे हो पार्टनर का, तो कहीं ना कहीं आप एक soul to soul connection feel करोगे, सोलमेट वाला कनेक्शन फील करोगे और कहीं ना कहीं इवन आपके पार्टनर आपको कांटेक्ट भी कर सकते हैं। अगर आप ऑलरेडी मैरिड हो, आपके पार्टनर हैं, तो देखिए मुझे आप दोनों के बीच में जो बॉन्ड है वो मुझे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता हुआ अगले कुछ सात दिनों में दिख रहा है। यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ चीज़ों में नेक्स्ट सेवन डेज़ में आप खुद काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज्ड हो सकते हो, कुछ परेशान हो सकते हो। देखिए क्या होगा ना, आप दस काम करने के लिए सोचोगे, ठीक है, जैसे होता है ना, दिन भर बहुत सारे काम होते हैं लेकिन हर काम के लिए हमें वक्त नहीं मिलता है, तो हमें डेफिनेटली एक दिन में कुछ ना कुछ काम छोड़ना पड़ता है कि हम दस काम नहीं कर सकते हैं, इतना हमारे पास पावर नहीं है, टाइम मैनेज नहीं होता है। लेकिन आप वो सबको करने की कोशिश करोगे, आपको ऐसा लगेगा कि मैं कुछ भी करके मैनेज कर लूँगी, लेकिन एंड ऑफ द डे आप परेशान रहोगे। तो आपके लिए यहाँ पर सजेशन है, अगर आप दस काम नहीं कर पा रहे हो तो ज़बरदस्ती काम मत करो, या फिर ऐसा है कि अगर कुछ चीज़ें आपकी लाइफ में सेटल नहीं हो रही है तो आप समझने की कोशिश करो कि हर चीज़ का वक्त होता है। अगर अभी कुछ सेटल नहीं हो रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि मुझे बस अभी सेटलमेंट ही चाहिए। चीज़ों को टाइम दो, छोड़ दो, बाद में चीज़ें सही हो जाएगी।
और कुछ लोग यहाँ पर तो ऐसे भी हो जिनको बताने की भी ज़रूरत नहीं है कि ज़बरदस्ती चीज़ों को अगर सोचोगे परेशान होगे। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हो जो अपने आप ही समझ जाओगे कि सच में बहुत सारा काम नहीं करना है, आप खुद कुछ ना कुछ चीज़ों से निकल रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट सेवन डेज़ में आप खुद निकलोगे कोई चीज़ से, कोई सिचुएशन से, कोई पर्सन से कहीं ना कहीं दूर जाओगे, कुछ भी। इवन आप ट्रैवल भी कर सकते हो, मेंटली आप किसी से दूर जा सकते हो या फिर फिज़िकली आप ट्रैवल भी कर सकते हो कहीं अपने फैमिली वगैरह के साथ। चेंज, प्लेस चेंज आपका हो सकता है। मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं नेक्स्ट सेवन डेज़ में आप बहुत सारी चीज़ें स्टार्ट करोगे। आपको ऐसा लगेगा कि बहुत हो गया एक ही चीज़ पर रुकना, या फिर मेरा जो जो काम नहीं हो रहा था जिस चीज़ के ऊपर, उस चीज़ से कहीं ना कहीं पॉज लेकर आप मुझे थोड़े से दूसरे काम में बिज़ी रखते हुए खुद को देख दिख रहे हो मुझे, ठीक है। मुझे लगता है कि आप कुछ ना कुछ स्टार्ट करने के लिए सोच रहे हो नेक्स्ट सेवन डेज़ में। कुछ भी हो सकता है, ये करियर से जुड़ी हुई कुछ बातें हो सकती है, अपनी पर्सनल रिलेशनशिप में बातें हो सकती है, कुछ ना कुछ शुरुआत आपके दिल और दिमाग में चल रहा है मुझे लग रहा है। दूसरा यहाँ पर मुझे क्या दिख रहा है कि हो सकता है कि नेक्स्ट सेवन डेज़ में आपकी जो एक्सपेक्टेशन है वो आपको शायद वो ना मिले, ठीक है। देखिए ये नॉर्मली होता ही है, ये हमारा जो जीवन है ये ऐसा ही है कि लाइक हम जो चाहते हैं वो तो हमें वक्त पर, जिस वक्त पर हम चाहते हैं बहुत टाइम नहीं मिलता है। और कहीं ना कहीं आप में से बहुत सारे लोग कम से कम चार पाँच दिन तक अगले आप यही फेस कर सकते हो। आप अगर कोई आ, मतलब बहुत सारी चीज़ें जितना आप चाहे संभालने की कोशिश करो, जितना अपना टाइम इन्वेस्ट करो, जितना you know अपने हार्ड हार्डशिप डाल लो, एफर्ट डालो, जो कुछ भी करो, हो सकता है कुछ चीज़ें वर्कआउट ना करें आप जैसे चाहते हो उस तरीके से ना हो। आप थोड़े से एग्जॉस्ट फील कर सकते हो, परेशान फील कर सकते हो। आप you know आपके पास अदर ऑप्शंस होंगे लेकिन आप उनको एक्सप्लोर नहीं करना चाहोगे। आपको जो चाहिए बस मुझे यही चाहिए। तो आप अगर इस एनर्जी में जिद जिद्दी जैसे हो जाता है इंसान, अगर जिद करके बैठोगे तो हानि जो है वो आपकी ही होगी। तो कहीं ना कहीं मुझे यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि आपको एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा नहीं रखनी है, रखनी है, ओवर एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी है, ठीक है। दूसरा यहाँ पर मुझे लग रहा है कि आप नेक्स्ट सेवन डेज़ में कुछ ना कुछ चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा कंट्रोलिंग होने वाले हो, ठीक है। या तो आप अपने लाइफ के ऊपर कंट्रोल ले सकते हो, या फिर काम में, या फिर आप रिश्ते में, फैमिली में, बहुत सारी चीज़ें आप अपने कंट्रोल में लोगे। आपको ऐसा लगेगा कि मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ या फिर कुछ नहीं बोल रही हूँ, इसीलिए सब लोग जो है अपनी मनमानी कर रहे हैं, इवन मेरे बारे में कोई कुछ ये बोल रहा है वो बोल रहा है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आप जो है खुद हर चीज़ का पता लगाओगे, खुद हर चीज़ ऑब्जर्व करोगे। You know आप जैसे होता है ना, इंसान बिल्कुल फुल अपना दिमाग का यूज़ करता है हर चीज़ों में, तो आप फुल्ली अपनी पोटेंशियल, आप अपनी इंटेलिजेंस बिल्कुल यूज़ करोगे। सिर्फ ऐसा नहीं, करियर में ग्रोथ अगर चाहते हो तो वहाँ पर भी आप जो है अपनी स्किल्स का पूरा पूरा जो है आ, क्या बोलते हैं, मतलब पूरा पूरा स्किल का प्रयोग कर सकते हो, ठीक है, to achieve what you want. दूसरा मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि हो सकता है आने वाले सात दिनों में आप जो है किसी के ऊपर बिल्कुल थोड़ी इस तरीके से ट्रस्ट कर सकते हो कि कोई आपका इंसान जो है ऐसा काम कर देगा, वैसा काम कर देगा, या फिर पार्टनर को you know आप किसी को ऐसा ट्रस्ट कर सकते हो लाइक ये हाँ भाई ये जो है यही बस है। आपके लिए यहाँ पर बोलना चाहूँगी ऐसे मतलब जिसके ऊपर आप ट्रस्ट करोगे नेक्स्ट सेवन डेज़ में थोड़ा सा देख सोच कर करना। मैं नहीं बोल रही हूँ आप जिनके ऊपर ट्रस्ट करोगे वो इंसान बुरा होगा, जी बिल्कुल भी नहीं। आप सही इंसान, you know आप में परखने की क्षमता है, आप परख सकते हो इंसानों को, ठीक है, और वही चीज़ आपको यूनिक बनाता है। तो आप परख तो सकते हो, लेकिन फिर भी हमें थोड़ा सतर्क रहना, अलर्ट रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। दूसरा, विद this lovers के साथ मुझे लगता है कि लव रिलेशनशिप का आपका तो बहुत ही बढ़िया चलने वाला है। आप अप, आप अपने पार्टनर के साथ you know आपका रिश्ता बहुत अच्छा होने वाला है। कुछ लोगों के लिए मैं बस यहाँ पर बोलना चाहूँगी कि सिर्फ लवर के साथ नहीं, फैमिली या फिर किसी और के साथ, दोस्त के साथ, किसी के भी साथ थोड़ा सा यहाँ पर मुझे मिसअंडरस्टैंडिंग होता हुआ दिख रहा है। अ, तो जितना हो सके ट्राई कीजिए कि नेक्स्ट सेवन डेज़ में अवॉइड करना है कि कोई भी आर्ग्यूमेंट में फंसने के लिए, ठीक है। आप जहाँ आर्ग्यूमेंट में फंसोगे वहाँ पर थोड़ा सा ओपिनियन का डिफरेंसेस आ सकता है और थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ों में ना फंसे, जितना दूर दूर रहे उतना ही अच्छा है। दूसरा यहाँ पर मुझे लगता है कि नेक्स्ट सेवन डेज़ में आप जो है किसी से you know good guidance ले सकते हो, किसी भी बारे में हो सकता है, रिश्ता हो, काम हो, कुछ भी हो। आप किसी के साथ you know आप बहुत टाइम से कुछ चीज़ें करने की कोशिश कर रहे हो, आपका नहीं हो रहा है, बस आपकी हाथों में आकर कुछ चीज़ें छूट रही हैं आपकी लाइफ में, तो अगर ऐसी चीज़ें हैं तो आप किसी से गाइडेंस ले सकते हो। वो कोई you know even कोई ऐसे एक्सपीरियंस्ड इंसान जिसको आप जो काम कर रहे हो, आप जिसमें आपको सक्सेस नहीं मिल रहा है, वो उसी काम में कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट होंगे और आपको वो कुछ सीक्रेट्स बताएंगे, आपको कुछ सीक्रेट्स पता चलने वाले हैं लोगों के आपके लाइफ में।
जो आपको हेल्प करेगी ग्रो होने के लिए, ठीक है। दूसरा, मुझे आप भी खुद बहुत ज़्यादा ऐसे दिख रहे हो जैसे लोगों की मदद कर सकते हो। आप भी एक आ, हो सकता है आप करियर काउंसलर हो या फिर कोई तरीके से काउंसलर हो, टीचर हो, जो you know समझाता बहुत अच्छा है कि क्या करना चाहिए क्या नहीं। आपका जो भी चीज़ें नहीं हो रहा था, लाइक आपके हाथों से जो चीज़ें छूट रही थी, मुझे next 7 डेज़ में with a very good guidance and support आपका कुछ काम मुझे होता हुआ दिख रहा है। ऐसे नहीं, सिर्फ ऐसे ही नहीं होगा, कहीं ना कहीं आपकी मेहनत होगी, लेकिन आपको कहीं ना कहीं से कुछ हेल्प मिलेगा, ठीक है। आ, मुझे लगता है कि अगले कुछ दिनों में, आने वाले कुछ दिनों में आप जो है खुद ही कुछ चीज़ों को लेकर नहीं समझोगे। आपके सामने पिक्चर क्लियर होगा, लेकिन आप खुद ही नहीं समझोगे। समझना नहीं होता है, हम कुछ चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो आपकी लाइफ में अगर कोई सिचुएशन ऐसे आता है जहाँ पर आप क्लियर हो, तो आप उस सिचुएशन को डेफिनेटली आपको एक्सेप्ट करना है। आप अगर एक्सेप्ट भी नहीं करोगे और परेशान रहोगे तो कुछ नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि मुझे ऐसा दिख रहा है कि कुछ चीज़ें आप या तो समझ नहीं पाओगे, या तो जो जैसा है उसको एक्सेप्ट नहीं करोगे, उसके लिए काफ़ी ज़्यादा सोरो दुख में आप रहोगे। तो आपको मैं यही सजेस्ट कर सकती हूँ, जो जैसा है उसको वैसा ही ग्रहण करो, ठीक है ना। अब आपका है, कुछ चीज़ें आप ही के लिए अगर बना है तो बाद में वो आप ही के पास आ जाएगा, नहीं बना है तो आप जितना रोकने की कोशिश करो वो नहीं रहेगा, ठीक है। और देखिए, मैं इसीलिए नेगेटिव बातें भी बोल रही हूँ क्योंकि ज़िंदगी है, पॉजिटिव पॉजिटिव हर चीज़ नहीं होता है, कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें होती है जिससे हम परेशान होते हैं। तो मेरा काम है मैं आपको दो पहलू ज़िंदगी के बताऊँ, ना ही सिर्फ अच्छी अच्छी चीज़ें होगी और बताकर चले जाऊँ, ठीक है। और दूसरा मैं आपको ये भी बताती हूँ अगर कौन सा प्रॉब्लम आता है उसके साथ कैसे डील भी करना है आपको, ठीक है। With this four of sword मुझे लगता है कि आप जो है आने वाले कुछ दिनों में आपकी बॉडी कहीं ना कहीं रेस्ट मांगेगा, ठीक है। आप बहुत ओवरवर्क कर रहे हो, बहुत काम कर रहे हो, बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्किंग पर्सन हो आप। कोई भी कुछ आपको बोल देता है करने के लिए आप कर देते हो, बिल्कुल ऐसा, मतलब ऐसा नहीं कि कोई आपको इंसान मारने के लिए बोल देगा आप मार दोगे, ऐसा नहीं, आप, आप ना नहीं बोल पाते हो ईजिली। तो अगले कुछ दिनों में आप क्या करोगे, ना चाहे बोलो या फिर ना बोलो, आपकी, आपको थोड़ा रेस्ट की ज़रूरत पड़ सकती है। तो मैं यहाँ पर सजेस्ट करूँगी आने वाले कुछ दिनों में जितना हो सके अपने ऊपर कम बर्डन लिया करें, जितना हो सके मना करना सीखे भी भाई मुझे नहीं करना है ये काम। और, अ, खुद की बॉडी को, खुद, खुद को पहले शांत करो, फिर बाद में। हाँ, आप इस टाइम में सुन सकते हो लोगों को आपके बारे में बात करना, ठीक है, क्योंकि हम अक्सर सुनते हैं लोग हमारे बारे में हमारे पीछे बात करते हैं। आप जब सुनते हो इग्नोर करना है आपको। आपको वही रेस्ट लेते लेते अगर आप सुन रहे हो, फिर आप कुछ बोलोगे फिर से ये होगा, आपको जस्ट इग्नोर करना है, ठीक है। आपको कुछ ऐसा नहीं करना है कि भाई कुछ होगा, क्योंकि आपका जो सोल है, आपकी जो माइंड है, वो इस वक्त सच में थोड़ा सा आर्गुमेंट से दूर रहना चाहता है, शायद आप नहीं समझ पा रहे हो। और आखिर में यहाँ पर एट ऑफ वॉन्ड्स है। देखिए मुझे लगता है कि आपकी ज़िंदगी में जो है कुछ ना कुछ सडन चेंज आ सकता है, कुछ ना कुछ अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है। वो जॉब हो गया, करियर हो गया, कुछ भी, इवन आप कहीं पर you know जैसे होता है ना, हम लाइफ में कुछ अचीव करने के लिए कहीं ना कहीं हम थोड़ा सा किसकी हेल्प लेते हैं, तो अगर कम्युनिकेशन सही से कहीं पर नहीं हो पा रहा था, वहाँ से कम्युनिकेशन सही बैठेगा, वहाँ पर होगी, आपको हेल्प मिल जाएगी अच्छी तरीके से। प्लेस चेंज मुझे दिख रहा है, जगह का परिवर्तन आपका हो सकता है, ठीक है। दूसरा विद this Thunderbolt कुछ ना कुछ आपकी लाइफ में चेंज होगा, एक पॉजिटिव चेंज होगा, और दूसरा ऐसे चेंज होगा जो आपको लगेगा ये बिल्कुल पॉजिटिव नहीं है, लेकिन वो आपके लिए बाद में जाकर कुछ ना कुछ अच्छी पॉजिटिव चीज़ें लेकर आएगी। तो कोई चेंज का आप वेट करो, हो जाएगा, बदल जाएगा, ठीक है। दूसरा यहाँ पर है पेशेंस एंड प्लीज़। यहाँ पर आपके लिए मैसेज है, जो लोग आपको हर्ट कर रहे हैं या फिर कर चुके हैं उनको माफ़ी दे दो, चलो भाई ठीक है तुम जाओ, और आपकी लाइफ में आपको जो भी मिलेगा उसके लिए पेशेंसली आप वेट करो, ठीक है। क्योंकि प्लीज़ के साथ यहाँ पर let go है, तो आपका जो अगला सात दिन है वो प्रैक्टिस करो let go करने की चीज़ें। क्या let go करना है आपको कि यही सोचकर जो मेरा है वो घूम फिर कर मेरे पास आएगा, जो मेरा नहीं है वो मैं जितना रखने की कोशिश करूँ नहीं रहेगा। इस तरीके की सोचकर जो चीज़ें जा रही है उसको जाने दो, देखो आपको बहुत सेटिस्फेक्शन मिलेगा। और दूसरा ट्रैवल है, हो सकता है आप काम की वजह से ट्रैवल कर सकते हो, लव लव इंटरेस्ट से मिलने के लिए ट्रैवल कर सकते हो, कुछ भी रीज़न हो सकता है, ठीक है। या फिर ट्रैवल करके आप थोड़ा चिल कर सकते हो कहीं जाकर। तो गाइस या फिर ऐसा हो सकता है आपको वेकेशन की ज़रूरत हो, सच में कहीं छुट्टी के लिए जाओ, मूड आपका थोड़ा फ्रेश हो जाए, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें होगी। तो गाइज़ ये थी आपकी रीडिंग, आई होप आपको ये रीडिंग पसंद आई। मिलते हैं अगले रीडिंग पर, अपना ख्याल रखें, बाय गाइज़।